हेलो फ्रेंड्स, Nifty और BankNifty के एनालिसिस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। तो Nifty का आप देखेंगे ना, Nifty को वीकली चार्ट पे आप देखेंगे तो Nifty का ये एक ऊपर से पैरेलल चैनल चला आ रहा था, ये फ्लैग पैटर्न भी बोल सकते हैं इधर से। तो फ्लैग पैटर्न इसने ब्रेकआउट किया था और ये इसका रेजिस्टेंस है। तो इस रेजिस्टेंस पे अभी ये पहुंचा नहीं है और पहुंचने के लिए ट्राई कर सकता है आने वाले एक दो हफ्ते में। तो वीकली में तो कोई आ, ऐसा दिख नहीं रहा, बट ये कैंडल देखेंगे ना आप, ये कैंडल ये कैंडल की वॉल्यूम भी हाई है और ये बनी भी बेरिश इंगल्फिंग है। तो बेरिश इंगल्फिंग बनी है और वो बनी भी टॉप पे है। तो ये जब तक एक्टिव नहीं होगी जब तक इसका ये लो ब्रेक नहीं करेगा। डेली में आप देखेंगे ना ये सारी रेड कैंडल्स बनी हुई हैं, तो यहाँ पे एक दो एक कैंडल एटलीस्ट ग्रीन आनी चाहिए, डोजी टाइप या कोई भी ग्रीन कैंडल हरे कलर में आनी चाहिए। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये गिरने से पहले एक दो दिन का मूव अप मूव आना चाहिए अगर इसको गिरना है तो। तो यहाँ पे ये होल्ड कर रहा है, तो ये होल्ड कर रहा है, तो अगर ये हाई को ब्रेक करता है तो ऊपर पॉजिटिव भी हो सकता है, क्योंकि ये ना एक रेजिस्टेंस है। पहले भी आप देखेंगे ना तो यहाँ पे चार पाँच दिन ये रुक चुका है। तो अगर आपको मैं ये दिखाता हूँ थर्टी मिनट के चार्ट पे, तो ये देखिए थर्टी मिनट के चार्ट पे ना ये ट्रेंड लाइन चली आ रही है। ये एक बार, दो बार, तीन बार और ये चौथी बार इसने क्लोज भी यहीं पे किया है। तो अगर ये कहीं फ्लैट खुल के खुलता है फिर तो ये आइडियल सिचुएशन है बाय करने के लिए। और अगर ये गैप अप खुलता है तो भी ब्रेकआउट होगा। गैप अप कहाँ खुलता है? यहाँ पे खुलता है, यहाँ पे खुलता है, यहाँ पे खुलता है और यहाँ खुलता है। देखना होगा कि गैप अप खुलेगा कहाँ पे। आ, तो नीचे ये एक आपका बेस बना हुआ है, तो गैप अप कहाँ खुलता है? अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है ना तो जूस सारा निकल जाएगा बाय करने के लिए। तो अगर फ्लैट खुलता है तो वो आइडियल सिचुएशन रहेगी। और niftybank के चार्ट को देखेंगे ना, niftybank थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है Nifty से, उसकी मूव ज़्यादा आ चुका है। तो Nifty अभी थोड़ा सा, ये देखिए BankNifty ने ये ब्रेकआउट कर लिया था, ये एक ट्रेंड लाइन चली आ रही थी same as it is like Nifty. तो ये सारे इसके ना सब सप्लाई जोन्स है, ये सब सप्लाई जोन्स है, बट ये एक दो बार तीन बार ना टेस्ट हो चुके हैं, तो ये सप्लाई जोन वीक हो चुका है और ये फ्लैग काइंड ऑफ पैटर्न है। तो अगर डेली में आप अगर देखेंगे ना, इसने ये एक ब्रेकआउट किया था और ये देखिए ये जो है ना जोन, ये वाला, ये ये जोन सारा इसने ब्रेकआउट करके ये ऊपर वाले क्लस्टर में घुस गया है। तो ये ऊपर वाले क्लस्टर को जब तक ये इस जोन को छोड़ेगा नहीं ना नीचे, तो कोई बड़ी मोमेंटम नीचे के लिए आने के लिए तो अभी पॉसिबल नहीं है। यहाँ तक आप सेल कर सकते हैं। और जैसे ही ये दो दिन का, जैसे इसने दो तीन दिन यहाँ पे कंसोलिडेट किया है, इस पे भी एक ट्रेंड लाइन चली आ रही है ऊपर से। लेट मी ड्रॉ यू, इसमें अगर आप देखेंगे ना तो इसमें भी आप अगर आप देखिए ना, ये जोन ये जोन है जो, ये जोन, ये जिसमें ट्रेंड लाइन चली आ रही है, ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेते आ रहा है और नीचे से ये एक ट्रेंड लाइन चली आ रही है, ये इसका एक बेस जोन है, लिक्विडिटी ग्रैब करके ये ऊपर जा चुका है। तो कल ये कहाँ खुलता है, अगर ये कल ये इस क्लस्टर में कहीं पे खुलता है और फ्लैट खुलने के साथ 15-20 मिनट के बाद ये ब्रेक करता है तो ये रेजिस्टेंस पहली ट्रेंड लाइन तक आपका टारगेट हो सकता है। और ये आपका अगर यहाँ पे कहीं पे BankNifty खुलता है तो वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन है, क्योंकि ये देखिए एक बार, दो बार, तीन बार, हो सकता है चौथी बार भी आ जाए और ये रेजिस्टेंस अब वीक हो चुका है क्योंकि तीन बार एटलीस्ट ये इसको हिट कर चुका है, एक बार, दो बार, तीन बार। तो कल BankNifty खुलता कहाँ है, कहाँ से कहाँ ट्रैवल करता है, ये मैटर करता है। अगर ये खुलता यहीं पे है तो वेट एंड वे वॉच की सिचुएशन रहेगी। अगर ये खुलता नीचे है तो आप रेजिस्टेंस तक उसको बाय कर सकते हैं। अगर आप देखेंगे ना Nifty ऑटो के चार्ट को, Nifty ऑटो के चार्ट को देखेंगे ना तो ये, आ, ये इसने कंसोलिडेट किया है अपने लोअर एंड पे, डेली का जो भी क्लोजिंग की है ना। तो अगर ये फ्लैट खुल के इसके नीचे खुलता है या इसके नीचे से कहीं ये पंद्रह मिनट सस्टेन कर जाता है तो ये इसका ब्रेक डाउन हो जाएगा। और अगर आप देखेंगे ना तो नीचे का ये टारगेट आपका पहला रहना चाहिए, पहला ये जोन है ना जो ये टारगेट रहना चाहिए Nifty ऑटो के चार्ट को। आप इसको Nifty ऑटो के चार्ट के साथ पैरेलली आयशर मोटर हो गया, मारुति हो गया, जो भी इसके कॉन्स्टिट्यूएंट है उसको आप आ, इसको लगा के पैरेलल ना मैच कर सकते हैं। अगर कोई ब्रेकडाउन होता तो आप उसका मूव कैप्चर कर सकते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं Nifty फार्मा। तो Nifty फार्मा को आप देखेंगे ना, Nifty फार्मा एक ना ये देखिए डेली में ना एम पैटर्न ये डबल टॉप बनाने के लिए ट्राई कर रहा है। तो ये जोन के नीचे इसमें बहुत शार्प सेलिंग आनी चाहिए डेली के चार्ट में, क्योंकि जिन्होंने बाय किया होगा अपना एसएल यहाँ रखा होगा, तो जैसे ही ये एसएल कटेगा या ट्रेलिंग एसएल कटेगा, लोगों को अपनी जो भी पोजीशन है वो बुक करेंगे और बहुत तेज़ पोजीशन कटेगी नीचे। और ये जोन है, ये जोन है Nifty फार्मा के चार्ट पे। अगर ये इसके ऊपर दो बार तीन बार जा चुका है और ये इसके नीचे खुलता है, और ये देखिए ये अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है तो ये एक बियर फ्लैग भी बना हुआ है। तो ये कहाँ पे जाता है, इस बॉक्स को कैसे छोड़ता है, इस बॉक्स को नीचे छोड़ता है तो आप शॉर्ट कर सकते हैं, ऊपर छोड़ता है तो आप बाय के लिए कर सकते हैं, दोनों तरफ टारगेट ठीक है। और ये जोन अगर कहीं निकाल देता है तो आप तो जैकपॉट लग जाएगा, क्योंकि बहुत तेज़ मूव आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कॉमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।